आज के दौर में जब भारत CORONA से जूझ रहा है तो सबसे पहले महाराष्ट्र का नाम सामने आता है, क्योंकि इस वक्त अगर देश की बात करें तो सबसे ज्यादा मामले महाराष्ट्र से हैं। एक वक्त रोज आने वाले नए केस में 60 प्रतिशत अकेले महाराष्ट्र से आ रहे थे। अब यहाँ आने वाले मामले लगातार घट रहे हैं। पिछले तीन हफ्ते से राज्य में नए केस आने कम हुए हैं। एक वक्त जहां एक ही दिन में महाराष्ट्र में अड़सठ हजार से ज्यादा मामले आए थे, वहां दो हफ्ते पहले साठ हजार से कम केस आने लगे थे, तो 9 मई को पचास हजार से भी कम केस दर्ज किए गए। कर्नाटक और उत्तर प्रदेश में भी पिछले एक हफ्ते से रोज आने वाले नए केस घटे हैं। हालांकि सबसे संक्रमित पांच राज्यों में शामिल केरल और तमिलनाडु के साथ ऐसा नहीं कहा जा सकता। ये दोनों राज्य ही उन राज्यों में शामिल हैं जहां हाल ही में चुनाव संपन्न हुए हैं। ऐसा लगता है कि महाराष्ट्र की तरह दिल्ली में भी पीक आ चुका है। यहाँ भी रोज आने वाले औसत केस अप्रैल के आखिर में पच्चीस हजार को पार कर गए थे, लेकिन अब वो घटकर चौदह हजार के पास आ चुके हैं। यहाँ तक कि तेरह मई को तो सिर्फ दस हजार चार सौ नवासी नए केस दर्ज किए गए। जिन पांच राज्यों में दो मई को विधानसभा चुनाव संपन्न हुए, उन सभी राज्यों में रोज आने वाले नए केस लगातार बढ़ रहे हैं। इन राज्यों में अगर इसी तरह लगातार केस बढ़ते रहे तो दूसरी लहर का अंत और आगे बढ़ सकता है। पांच राज्यों में से सिर्फ केरल ऐसा है जहां पिछले कुछ दिनों से नए केसेस में बढ़त रुकी है। हालांकि केस कम होना यहां भी शुरू नहीं हुए हैं। दूसरी लहर को लेकर ऊपर जितने भी संकेत हैं वो भले राहत देने वाले हैं, लेकिन ये लहर अभी खत्म नहीं हुई है। इसे खत्म होने में अभी काफी समय है। हमारी आपकी जरा सी लापरवाही इसे फिर से बढ़ा सकती है। वहीं पहली लहर में अट्ठानवे हजार रोज के मामलों में दस हजार रोज के मामले आने में पांच महीने लगे थे। ऐसे में इस वक्त जिस तरह मामले आ रहे हैं उसे फिर से उस स्तर तक आने में और ज्यादा वक्त लग सकता है। Bureau report, news world India.